हम लोग का एक मातर माँगे सेवा समयोजन हम लोगों सरकारदixel दौरा सेवा समयोजन करना चाहिए हमारा डिमांड्स पूरा करना चाहिए सालरी भी हमारी वैसे कोई खास नहीं भी क्रूस्द मिलता है एसल दिया गया था वढू भी छीज शून दिया बाग धरना अस्तल पर मवजूद आए दिन कुछ ना कुछ धरना प्रजशन गर्दनी बाग धरना अस्तल पर हो सकता आज यह हमारे पीछ से जो देख रहे हैं ना विहार आज डाटा इंट्री अप्विटर अब आज रविबार का दिन है अगर रविबार दिन नहीं होता तो सरकार का आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि इतना सारा जो भी डाटा इंट्री अप्रेटर से चिवाले के और जिला के वो आज कितना काम रूख सकता था अब मैं बात कहूं तो संबार से विधान सभा सितकाले सत्र भी चालू हो रहा तो इस तरह से सरकार पर कितना काम का असर पड़ता है वो इससे अंदाजा लगा जा सकता चलिए उन्चे बाते करते हैं कि आखिर मांगे क्या है जो धर्ना प्रत्रत्रत पर बैठे हुए हम लोग का मात्र एक ही मांग है सेवा सामायोजन चुकि हम लोग पिछले 25 बर्सों से सरकार के विविन कर्यालियों में अपना सेवा हम दे रहे हैं डाटा इंट्री ऑपरेटर के रूप में जो की कंप्यूटर से सम्मंधित सारे काम करते हैं और हमारे सरकार के जो भी विका हम लोग का एक मातर मांग है सेवा समायोजन हम लोग को सरकार की कि हम लोग को सेवा समयोजन होना चाहिए शर्री अब लोग लगातार धरना परदर्शन कर रहे हैं शरकार बेहाँ सरकार से एकी मांग ठेका मौद्जोरी की समाध जिसे आप लोग थर्ड पार्टी के ऊजलिए कि द्वाड़ां काम कर रहे अजिए प्रोब्लम कहा है जो सरकार आपके बात तो ने कोब erosion सब बहुत दिन से धर्णा पर्दरसन कर रहें और हम लोग चाहिए सभी कर्मी लोग की हम लोग का सिवा समयोजन किया जाए क्योंकि अब बहुत दिरों से सरकार हम लोग की बातों को ट्या लिकते जा रही है लेकिन अब ऐसा हो गया है कि हम लोग में एक जुड़ता हो गई है और अब ज़रूरी है कि अब हम लोग का सिवा समावयोजन होना चाहिए कर दिक्कते हो सकती है कल से बिधान सवा सर्थ चालू है इस उख फ़र्ट कोई धारना पे चले जाए कोई कारे नहीं हो कि पहले भी सर्थ चल रहा था तो आप लोग नें आंडोलन किया था लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ा उन लोग को अगंए क्या करहां है हम लोग काम कोरेंगा औरकाम करेंगे उसके बात कर्या करेंगे मह दो कुछ करना ही हो làm है राताल करेंगे हम लोग अनिश्चित कालिंग हर्ताल पे जाएंगे अगर सरकार हमारी मांगे को पूरी नहीं करती है तो आने वाले समय में हम लोग महाधरना का आयोजन करेंगे उसके बाद अगर नहीं सुनती है तो अनिश्चित कालिंग हर्ताल करते हुए सरकार के सारे कामों को हम लोग ठप कर देंगे और हमारे बिना सरकार का एक भी काम यहां तक कि चप्रासी सले के आईस याने मुख मंद्री तक अभी बेतन हम लोग डाटा एंट्री ओपरेटर द्वारा ही निर्धारित की जाती है ट्रेजरी में वो भी उल्लो को बेतन नहीं भण बताएगा तरह से पूरे बिहार में यह चल रहा है और यह घरदोनी बाग चल रहा है यह जो पूरे हैं ये सचीवाले के हैं सचीवाले अश्टाफ है करने सचीवाले में भी बढ़ते हैं एक में अगर आपकी मांगे नहीं पूरी होगे हैं फर्ताल पर जाएंगे हम लोग कल से काला बिल्ला लगाएंगे कि आप अब भी माता पिता बनने का इंतजार कर रहे हैं ओइसस फर्टिलिटी ने लगभग 90,000 जोडों की जीवन में खुशिया भर दी हैं आज ही 8929-755-101 पर कॉल करें ओइसस फर्टिलिटी के कम लागत वाले आईवियव उप्चार की साहता से अपना सपना पूरा करें और सभी को खुशखवरी दें पनोर्मा क्रोप जो सोचता है वो करता है ये लो मुव मिठा करो आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया अब हम पुढ़निया वापस जाएंगे जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा? हम करेंगे क्या? और माबाबुजी क्या बोलेंगे? इसलिए मैं एक और मिठाई का डबाला है अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया है अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है लेकिन पुढ़निया में हम रहेंगे कहा? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ इसलिए तो एक और मिठाई का डबा अलग से लाया हूँ अपने पुढ़निया में घर ले लिया है पुढ़निया के e-homes panorama में पुढ़निया में panorama group लेकर आये हैं e-homes panorama बड़ा घर, आलिशान, जिंदगी और अत्यादुनिक सुविधाओं के संग अड़े अड़े आप क्यों मूमीठा करवा रही हो? क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे है घर वापसी की खुशी पुढ़निया में e-homes panorama के संग e-homes panorama luxurious, lifestyle redefined